Hello guys, welcome back to another video. जैसे कि आपको पता है आईबीपीएस का कैलेंडर आउट हो गया है 2022 और 2023 का। तो अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो देख सकते हैं, उसमें दोनों डेट है, IBPS PO, IBPS clerk और आरआरबी पीओ, आरआरबी क्लर्क और स्पेशलिस्ट ऑफिसर का भी उसमें डेट है कि कब एग्जामिनेशन होगा और फॉर्म भरने की डेट कब आएगी, ये भी आप उससे आइडिया लगा सकते हो। जैसे कि आपको पता है प्री एग्ज़ाम से एक महीने पहले फॉर्म भरने की डेट आ जाती है। आज की इस वीडियो में देखेंगे IBPS clerk का जो 2022 में एग्ज़ाम होगा वो कब होगा और कब से प्री एग्ज़ाम होगा और कब मेन एग्ज़ाम होगा, उसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, एज लिमिट क्या रहती है क्लर्क एग्ज़ाम में, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, exam pattern क्या रहेगा और syllabus क्या रहेगा और कौन से topic से कितने क्वेश्चन आते हैं वो भी देखेंगे, यानी कि सब्जेक्ट के topic का वेटेज कितना रहता है एग्जाम में वो भी देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो इसे सब्सक्राइब कर सकते हो ताकि आप पर गवर्नमेंट जॉब की सभी NOTIFICATION सबसे पहले पहुंच सके। और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर करना और जिसे भी एग्जाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए उसे आप शेयर भी कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जो इसका अप्लाई ऑनलाइन है, यानी कि रजिस्ट्रेशन को आप कब से अप्लाई कर सकते हो IBPS clerk का, उसकी डेट है जुलाई 2022 में आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे और एक महीने तक का टाइम मिलता है। और जैसा कि आपको पता है इसका एग्ज़ाम फॉर्म अप्लाई करने के एक महीने बाद इसका एग्ज़ाम हो जाता है, यानी कि प्रीलिम का exam IBPS IBPS clerk का जो प्री का एग्ज़ाम होगा उसकी तीन डेट तीन दिन एग्ज़ाम चलेगा, यानी कि अट्ठाईस आठ दो हज़ार बाईस और तीन सितंबर सितंबर 2022 और चार सितंबर 2022, यानी कि 28 अगस्त को होगा, फिर 3 सितंबर को और 4 सितंबर को, तीन दिन इसका क्लर्क का प्री एग्ज़ाम चलेगा। और जो मेन एग्ज़ाम है इसका, यानी कि मेंस का एग्ज़ाम, वो होगा आपका आठ दस दो हज़ार बाईस को, आठ दस दो हज़ार बाईस को इसका मेंस एग्ज़ाम हो जाएगा। देखिए इसकी क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन में इसमें ग्रेजुएशन होना चाहिए आपका, यानी कि आपके पास डिग्री होना चाहिए। और जो अपेयरिंग अपियरिंग स्टूडेंट हैं वो भी इसे फॉर्म को फिल कर सकते हैं, लेकिन जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस टाइम आपको जो आपकी डिग्री होगी प्रेजेंट करनी होगी। जो IBPS clerk का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, जैसा कि आपको पता है पहले प्री एग्ज़ाम होगा, मेंस एग्ज़ाम होगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो उस टाइम जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं उन्हें डिग्री दिखानी पड़ेगी। और जो एज लिमिट है इसमें, वो अगर आपकी मिनिमम एज ट्वेंटी ईयर्स हो गई है और मैक्सिमम एज यानी कि ट्वेंटी एट ईयर से कम है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। और जब इसका ऑफिशियल NOTIFICATION आ जाएगा उसमें डेट भी दी रहती है। जब सपोज़ एक जुलाई एक जुलाई 2022 को अगर काउंट करते हैं तो इस डेट को आपका मिनिमम एज हो जाना चाहिए और मैक्सिमम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो जब भी ऑफिशियल डेट आएगी तो मैं आपको बता दूंगा। और देखिए जैसा कि आपको पता है एज रिलैक्सेशन मिलती है एससी और एसटी को फाइव ईयर्स की, यानी कि आप ट्वेंटी एट प्लस फाइव कर लेना और ओबीसी twenty eight plus three year कर लेना। तो ये एज रिलैक्सेशन है। पीडब्ल्यूडी की यहाँ पर एज रिलैक्सेशन है, देख सकते हैं। और उसके बाद एक्स सर्विसमैन का भी इसमें एज रिलैक्सेशन है फाइव ईयर्स का। अब नेक्स्ट देखते हैं सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है। देखिए इसमें सबसे पहले प्री एग्ज़ाम होगा, अगर वो आप क्वालिफाई करते हो तो उसके बाद आपका मेंस होता है। मेंस के बाद आपका डीवी होता है, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। ये इसका सिलेक्शन प्रोसेस रहता है। और जो प्री का एग्ज़ाम होता है वो बस क्वालिफाइंग नेचर का होता है, यानी कि उसके मार्क्स मेंस एग्ज़ाम में नहीं जुड़ते हैं। तो जो आपका मेंस एग्ज़ाम है वही आपका डिसाइड करेगा कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो आपको मेंस एग्ज़ाम पे काफ़ी फोकस करना पड़ता है। अब देखिए जो IBPS clerk का syllabus और exam pattern है वो देखते हैं। देखिए सबसे पहले प्री का देखेंगे। देखिए प्री में थ्री सब्जेक्ट आते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज, न्यूमेरिकल एबिलिटी जिसे मैथ कहते हैं, और रीजनिंग, ये थ्री सब्जेक्ट आते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चन है, यहाँ पर टोटल मार्क्स हैं और ड्यूरेशन है। देखिए नंबर ऑफ क्वेश्चन इंग्लिश में थर्टी आते हैं और थर्टी मार्क्स के होते हैं और बीस मिनट का आपको टाइम मिलता है इसमें। उसके बाद न्यूमेरिकल एबिलिटी में थर्टी फाइव क्वेश्चन आते हैं थर्टी फाइव मार्क्स के, इसमें भी आपको ट्वेंटी मिनट का टाइम मिलता है। इसके बाद रीजनिंग में, रीजनिंग में थर्टी फाइव क्वेश्चन आते हैं थर्टी फाइव मार्क्स के और इसमें ट्वेंटी मिनट्स का टाइम मिलता है। इसमें तीन सेक्शन होता है टाइम का, ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स का। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं इसमें हंड्रेड और आपको सिक्सटी मिनट में ये करना पड़ता है। अब देखते हैं जो प्री एग्ज़ाम होगा उसमें रीजनिंग का क्या सब्जेक्ट आता है। देखिए यहाँ पर जूम कर देता हूँ मैं। देखिए प्री एग्ज़ाम का जो रीजनिंग का सेक्शन है उसमें जो सीटिंग अरेंजमेंट है, puzzle, coded inequality, alphanumeric series, direction, syllogism, blood relation, ranking और उसके बाद अल्फ़ाबेट टेस्ट, डाटा सफिशिएंसी और टेबुलेशन, ये इसके कुछ topic हैं। अब देखिए कौन से topic से कितने क्वेश्चन आते हैं, यानी कि वेटेज क्या रहेगा। देखिए सीटिंग अरेंजमेंट से इसमें फाइव टू टेन क्वेश्चन आते हैं और पजल से भी फाइव टू टेन क्वेश्चन आते हैं। Coded inequality three to four number की आती है। अल्फा न्यूमेरिक सीरीज से फोर टू फाइव क्वेश्चन पूछ सकता है ये। डायरेक्शन के थ्री टू फोर क्वेश्चन रहते हैं, सिलोक्स के थ्री टू फोर क्वेश्चन रहते हैं, ब्लड रिलेशन के वन टू थ्री क्वेश्चन आ सकते हैं, रैंकिंग के वन टू फोर क्वेश्चन रहते हैं। तो ये कुछ मेन topic हैं इसके, तो इस बेस पे आपको तैयारी करनी पड़ती है। देखिए जो पजल है इसमें पजल और सीटिंग अरेंजमेंट ये आपको अच्छी तरह आना चाहिए, इसके बिना आपका सिलेक्शन नहीं होगा इस एग्जामिनेशन में, वो चाहे प्री हो चाहे मेंस हो। तो अभी से आपको पजल की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और पजल में कुछ ज़्यादा मेथड नहीं रहते हैं, आपको डेली दो से तीन क्वेश्चन अभी से अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो प्री एग्ज़ाम तक अभी आपको पता है सिक्स मंथ के लगभग टाइम है। तो अगर दो से तीन क्वेश्चन, यानी कि दो से तीन क्वेश्चन का मतलब है एक क्वेश्चन में पाँच, मतलब एक जो क्वेश्चन आएगा उसमें पाँच नंबर रहते हैं, वन टू थ्री फोर, ठीक है, एक क्वेश्चन में पाँच नंबर रहते हैं, तो आपको काफ़ी बेनिफिट हो जाएगा पजल और सिटिंग अरेंजमेंट को अभी से करने में। और यूट्यूब पे बहुत सारी क्लासेज हैं, बस आपको मेथड आना चाहिए, उसके बाद आपकी खुद की प्रैक्टिस होती है। ये मैंने कुछ आपको रीजनिंग का syllabus बना बता दिया। इसमें दो topic और हैं रीजनिंग में, इनपुट आउटपुट और कोडिंग और डीकोडिंग। ये प्री का है, आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हो रीजनिंग का। अब देखिए जो न्यूमेरिकल एबिलिटी है, जिसे हम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड या मैथ कहते हैं, उसका प्री में क्या syllabus रहेगा। देखिए इसमें सिंप्लीफिकेशन आएगा, डेटा इंटरप्रिटेशन यानी कि DI, number series, quadratic equation जिसे इनइक्वालिटी भी कहते हैं, और उसके बाद profit loss, mixture alligation, simple interest and compound interest, surds and indices, time and work, time and distance, mensuration. Mensuration में थ्री topic करना है आपको, सिलेंडर, कोन और स्पेयर। उसके बाद ratio propagation, number system, percentage, permutation, combination और प्रोबेबिलिटी। ये कुछ मैथ के topic हैं प्री एग्जाम के। देखिए इसमें सबसे ज़्यादा क्या पूछा जाता है, अगर आप सिंप्लीफिकेशन और अप्रोक्सीमेशन कंप्लीट कर लेते हैं तो ये फाइव टू टेन मार्क्स का आता है। उसके बाद डीआई, इसमें डीआई के दो क्वेश्चन रहते हैं और एक क्वेश्चन फाइव मार्क्स का रहता है, तो दो क्वेश्चन दो क्वेश्चन आएंगे यानी कि टेन मार्क्स के हो जाएंगे। तो इसमें सिंप्लीफिकेशन और डीआई और नंबर सीरीज़, नंबर सीरीज़ ये थ्री topic से ही आपके लगभग twenty to twenty five number cover हो जाते हैं। टोटल थर्टी फाइव मार्क्स का रहता है और twenty to twenty five marks यहीं से आ जाते हैं। तो इन topic को आपको ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। उसके बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशन के अगर क्वेश्चन आते हैं तो इसमें फाइव नंबर के भी आ जाते हैं और कभी-कभी एक भी नहीं आता तो जीरो नंबर के, तो ये भी अच्छी तरह कर लेना। उसके बाद ये कुछ topic हैं, इससे भी आप कब प्रिपेयर कर लेना, लेकिन जो फोकस रहना चाहिए आपका इस पे रहना चाहिए, सिंप्लीफिकेशन और अप्रोक्सीमेशन पे, डीआई पे, नंबर सीरीज़ पे और क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे। इससे ही आपका, जैसे मैंने बताया, twenty two twenty five marks का कवर हो जाएगा। अब देखते हैं इंग्लिश का, यानी कि इंग्लिश का प्री एग्ज़ाम में कौन से topic रहेंगे और कौन से topic के कितने नंबर आते हैं। देखिए सबसे पहले topic देख लेते हैं। इसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन रहेगा, tense rule, cloze test, jumbling, उसके बाद इडियम एंड फ्रेजेस, उसके बाद detection of error, vocab, grammar, basic grammar rule होंगे जितने भी वो कर लेना, fill in the blanks, conclusions और इन इन्फेरेंस, ये topic हैं आपका इंग्लिश के, इसमें words usage, synonym antonym, words with multiple meaning, uses of word, connector, preposition rule, ठीक है, ये हैं इंग्लिश के। आप ये स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ये इंग्लिश के जो topic हैं वो हैं। अब देखिए कौन से topic में कौन इम्पोर्टेंट है इंग्लिश में topic, वो देखते हैं। देखिए इसमें फिल इन द ब्लैंक्स के फाइव क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद ये स्पेल करेक्शन और फ्रेज रिप्लेसमेंट के फाइव क्वेश्चन आते हैं, एरर डिटेक्शन के फाइव क्वेश्चन आते हैं और आरसी के फाइव टू टेन क्वेश्चन आते हैं। दो पैरा होगा और एक पैरे में फाइव क्वेश्चन रहेंगे। उसके बाद क्लोज टेस्ट के फाइव टू सेवन क्वेश्चन आते हैं। तो ये प्री एग्ज़ाम में आपको मैंने तीनों सब्जेक्ट के topic जो मोस्ट इम्पोर्टेंट topic है वो भी बता दिया और syllabus भी बता दिया। अब देखते हैं जो मेंस एग्ज़ाम होगा उसके बारे में। मेंस एग्ज़ाम देखिए इसका पहले pattern देख लेते हैं। देखिए इसमें फोर सब्जेक्ट का सेक्शन है। सबसे पहले है जनरल इंग्लिश। जनरल इंग्लिश में फोर्टी क्वेश्चन आते हैं, फोर्टी मार्क्स के, और थर्टी फाइव मिनट मिलेगा। क्वांट में फिफ्टी क्वेश्चन मिलते हैं, फिफ्टी मार्क्स के, फोर्टी फाइव मार्क्स मिलेगा। ऐसे ही रीजनिंग और कंप्यूटर एप्टीट्यूड में फिफ्टी क्वेश्चन रहेंगे, सिक्सटी मार्क्स के, फोर्टी फाइव मिनट टाइम मिलेगा। जनरल एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस में फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे, फिफ्टी मार्क्स के और थर्टी फाइव मिनट मिलेगा। देखिए टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन है इसमें वन नाइन्टी और मार्क्स हैं आपके टू हंड्रेड और टाइम मिलेगा आपको टू आवर फोर्टी मिनट, यानी कि दो घंटे चालीस मिनट आपको टाइम मिलेगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। यह है IBPS clerk जो मेंस एग्ज़ाम होगा उसका जो pattern है एग्ज़ाम का वो। अब देखते हैं इसका syllabus क्या है और कौन से topic से क्या आता है। देखिए इंग्लिश में reading comprehension, new pattern, cloze test, phrase rearrangement, old sentence, out para jumble, inference, sentence completion, connector और paragraph conclusion, phrasal verb related question, error detection, word uses और वोकैब बेस्ड क्वेश्चन, ये इसके topic हैं। अब देखिए क्वांट में यानी कि मैथ में क्या क्या आता है मेंस एग्जाम में। देखिए डीआई आएगी इसमें ten to twenty question DI के रहेंगे। उसके बाद डाटा सफिशिएंसी में थ्री टू फाइव क्वेश्चन रहेंगे। अप्रोक्सीमेशन और सिंप्लीफिकेशन से फाइव क्वेश्चन रहते हैं। इनइक्वालिटी जिसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहते हैं उसमें थ्री टू फोर क्वेश्चन रहते हैं। नंबर सीरीज भी आती है इसमें, प्रॉफिट लॉस, मिक्सचर एलिगेशन, ये जो मैंने प्री में syllabus बताया है बिल्कुल वही है, ठीक है। अब रीजनिंग में देखते हैं। देखिए पजल और सिटिंग अरेंजमेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोनों के लिए, प्री और मेंस के लिए। देखिए पजल के इसमें sixteen to twenty five question आते हैं। उसके बाद स्टेटमेंट एंड एजम्पशन से फाइव टू टेन क्वेश्चन आते हैं।
मशीन इनपुट आउटपुट इसमें ऐड हो जाता है, जिससे थ्री टू फाइव क्वेश्चन आते हैं। प्री में आ भी सकते हैं, नहीं, लेकिन मेंस में आते हैं इससे क्वेश्चन। ब्लड रिलेशन के थ्री टू फाइव क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद ये topic हैं, coding decoding, data sufficiency, direction sense, inequality, syllogism और रैंकिंग, प्री के topic हैं, तो ये आप देख लेना। उसके बाद जनरल अवेयरनेस, फाइनेंशियल अवेयरनेस का syllabus देखिए। देखिए जनरल अवेयरनेस में पहले करंट अफेयर है। करंट अफेयर के यहाँ पे कुछ मैंने मेन topic आपको बताए हैं, वो देख लो। देखिए news on banking industry, book and author, award and honour, latest appointment, new scheme of central and state government, यानी कि जितने भी गवर्नमेंट और सेंटर के स्कीम है उसे भी अच्छी तरह देख लेना। उसके बाद स्पोर्ट्स और एबिटरी, ये मेन topic है, ये देख लेना, कुछ मैंने आपको बताए हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब देखते हैं जीके में, जो स्टैटिक जीके होता है। देखिए कंट्री एंड कैपिटल, उसके बाद country and currency, headquarter, financial organisation के जितने भी हेडक्वार्टर है वो देख लेना। फिर ऑर्गेनाइजेशन जैसे W H O, U N O, UNICEF, इनके हेडक्वार्टर, ऑर्गेनाइजेशन और ये कब इस्टेब्लिश हुए उसकी डेट। उसके बाद जितने भी डांस फॉर्म है वो देख लेना। Numerical and thermal power station, ये कुछ स्टैटिक के पार्ट हैं। उसके बाद बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस अलग से topic है ये, बैंकिंग एंड फाइनेंशियल टर्म और स्टैटिक अवेयरनेस। अब देखते हैं कंप्यूटर के कुछ मेन topic. देखिए इसमें hardware, software, computer generation, DBMS और networking, internet, MS Office, input output device, important abbreviation और ऑपरेटिंग सिस्टम और सिक्योरिटी एंड टूल, ये कुछ मेन topic हैं कंप्यूटर के। तो ये सभी topic हमने कवर कर लिया है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आई होगी तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर सकते हैं। और जो भी एग्ज़ाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देखना चाहता है उसे आप शेयर भी कर सकते हैं। Thank you everyone.